राखी सावन्त हो, जहाँ ड्रामा नहों वहाँ ऐसा हो सकता है क्या? राखी जहाँ भी जाती ही अपने ड्रामे की वज़र से छा जाती हैं बात चाहे परदे के ड्रामे की हो या फिर पैब्स के कैमरी के सामने की हो या फिर शोशल मीडिया पोस्ट की ड्रामा कुईन राकी खुद को लाइम लाइट में रखने का एक भी मौका हाथ से जाने नहीं देती ऐसे में अब जो ख़वार आ रही है वो सुनकर राकी सावन के फैंस को जटका लग सकता है तो चलिए आपको बताते हैं कि पूरा मामला क्या है राकी शावन्त और उनके एक्स हस्बेंड आदिल खान के बीच लंबे समय से कानूनी कारवाही चल रही है आदिल ने कुछ दिन पहले शोशल मीडिया पर दावा किया कि अब राकी को जेल जाना ही पड़ेगा क्योंकि सुप्रीम कोट ने उन्हें चार हफते में सरेंडर करने का आदेश दे दिया है कथे तोर पर सुप्रीम कोट ने राकी से कहा कि उनकी जमानत याचिका पर सुनवाई उनके सरेंडर करने के बाद ही की जाएगी बता दे कि राकी इस समय दुबई में है आदिल ने राकी पर उनके कुछ नीजी वीडियो लीक करने का आरोप लगाया राकी सावन के एक सर्वेंट आदिल खान ने शोशल मीडिया पर वीडियो शेयर करते वेका हेलो मैं बहुत खुश हूँ खुशी की बात ये है कि सुप्रीम कोट ने राकी सावन की बेल रिजेक्ट कर दिया और और पास किया है कि वो चार हफ़तों के अंदर आपको आकर सरेंडर करना पड़ेगा तब जाकर आपकी बेल की याचिका सुनी जाएगी तब तक आपको बेल नहीं मिलेगी तब आपको बेल मिलेगी मैं बहुत जादा खुश हूँ मैं कहता था कि सम्विधान में लड़कों के लिए न्याए पाना मुश्किल है लेकिन अगर आप सच्चे हो तो आपको न्याए बिलकुल मिलेगा इसी साल मार्च महिने में आदिल खान ने दावा किया था कि राकि सावन्थ पिछले चार महिने से दुबई में है वो एक इंटर्व्यू के दोरान आदिल ने बताया था कि उन्होंने राकि खिलाफ कई F.I.R. दरच करवाई आदिल ने ये भी दावा किया था कि जब राखी भारत लोटेंगी तो उन्हें गिरफतार कर लिया जाएगा आदिल नागे कहा कि बहुत सारी FIR फाइल की है मैंने राखी खिला वो दुवई में क्यू है जानते हो क्यूंकि उसके उपर जो मैं हमने केस किया है उसकी वज़से उसको बेल नहीं मिल पा रही है वो पिछले साढ़े चार महिने से भारत से फरार है आदिल की पिछली साधी राखी सावंत के साथ हुई थी फिर इनकी रिस्ते में खटास आ गई दोनों एक दूसरे पर संसिनी स्खेज के आरोब भी लगा चुके हैं इसके बाद पिछले साल दोनों ने अपने रास्ते अलग करी है लेकिन एक दूसरे पर हमला करना अभी तक नहीं छोड़ा है बिग बॉस की कंटेंस्टेंस रह चुके राखी ने आदिल पर एक्स्ट्रा मेरिशल एफेर का भी आरोप लगाया था आदिल को 7 फरवरी साल 2030 को गिरफतार भी किया गया था लेकिन 5 महीने बाद वो जेल से बाहर निकल गयते उसके बाद उन्होंने बिग बॉस 12 फेम सोमी खान से शादी कर ली थी अब देखने की बाद ये होगी कि वो गिरफतारी से बचने के लिए अब क्या करती हैं और उनकी अगले कदम का फैंस भी विसबरी से इंतजार कर रहे हैं तो इस वीडियो में फिलाल इतना ही फिर मिलेंगे एकने वीडियो के साथ